नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Ranjan Dixit और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज का जो वीडियो है वो है best of balance advantage fund के ऊपर। ये वो category है जो इमोशंस को दूर रखते हुए इक्विटी और डेट के मिक्स को मैनेज करती है। आज लगभग हर एएमसी के पास बैलेंस एडवांटेज फंड अवेलेबल है। ये category उन लोगों के लिए सूटेबल है जो खुद असेट एलोकेशन को मैनेज नहीं कर पाते। रिटायर्ड लोगों के बीच भी ये काफ़ी पॉपुलर है और हाउस वाइफ्स को भी ये category काफ़ी लुभा रही है, क्योंकि इस category में कम वॉलेटिलिटी के साथ बेहतर टैक्स एफिशिएंट returns जनरेट होते हैं। कंपैरिजन शुरू करने से पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं कि आखिर ये बैलेंस एडवांटेज फंड की जो category है वो काम किस तरीके से करती है। Balanced Advantage Fund वास्तव में ये Dynamic Asset Allocation fund की category में आते हैं। इस category को मैनेज करने के लिए दो तरीके की अप्रोचेज इस्तेमाल करी जाती हैं। एक होती है काउंटर साइक्लिकल अप्रोच, जिसमें बढ़ते मार्केट पर इक्विटी के पोर्शन को घटाया जाता है और घटते मार्केट पर इक्विटी के पोर्शन को बढ़ाया जाता है। और प्रो साइक्लिकल अप्रोच में बढ़ते मार्केट के संग इक्विटी को बढ़ाया जाता है और घटते मार्केट के संग इक्विटी को घटाया जाता है। हमारी इंडस्ट्री में ज़्यादातर फंड जो है वो काउंटर साइक्लिकल अप्रोच को फॉलो करते हैं, लेकिन सारे ही फंड्स जो हैं वो डिफरेंट हैं, क्योंकि सबका अपना एक इन हाउस मॉडल होता है जो कि ट्रेडिशनल फैक्टर्स जैसे कि प्राइस टू अर्निंग या प्राइस टू बुक रेशियो को देखते हुए इक्विटी और डेट के मिक्स को मैनेज करा जाता है। कुछ फंड्स ऐसे भी हैं जहां पर फंड मैनेजर डिसीजन लेता है कि कितना इक्विटी रखना है और कितना डेट रखना है। प्रो साइक्लिकल अप्रोच में टेक्निकल फैक्टर्स और मोमेंटम को देखते हुए इस मिक्स को डिसाइड किया जाता है कि कितना इक्विटी और कितना डेट रखना है। इस अप्रोच को फॉलो करने वाला हमारे इंडस्ट्री में सिर्फ एक ही फंड है और वो है एडलविस का balanced advantage fund. Balanced advantage fund में इक्विटी और डेट के अलावा डेरिवेटिव्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। वो इसलिए किया जाता है ताकि इन्वेस्टर्स को इक्विटी का टैक्सेशन मिल सके। बताता चलूं कि इक्विटी के टैक्सेशन के लिए किसी भी फंड फंड को 65% मिनिमम इक्विटी रखनी पड़ती है अपने फंड के अंदर, ताकि उसको इक्विटी के टैक्सेशन मिले। तो अगर फंड मैनेजर को अपने बैलेंस एडवांटेज फंड में 60% से इक्विटी को कम करना होता है तो रिमेनिंग पोर्शन जो होता है वो डेरिवेटिव्स का होता है, ताकि 65% इक्विटी का एक्सपोजर मेंटेन हो सके और इन्वेस्टर्स को इक्विटी का टैक्सेशन मिले। तो चलिए अब शुरू करते हैं कंपैरिजन।
तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं best of balanced advantage fund का कंपैरिजन। यहाँ पर जो फंड्स लिए हैं वो सारे फंड्स वो हैं जिनको पाँच साल से ऊपर का समय इंडस्ट्री में हो चुका है। सबसे ज़्यादा असेट अंडर मैनेजमेंट जो है वो है HDFC balanced advantage fund का बयालीस हज़ार सात सौ छिहत्तर करोड़ रुपए और सेकंड पोजीशन पर है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का बैलेंस एडवांटेज फंड छत्तीस हज़ार आठ सौ सोलह करोड़ रुपए।
सबसे बेहतर returns जो जनरेट करके दिए हैं, रिस्क एडजस्टेड रिटर्न जो जनरेट करे हैं वो करे हैं H D F C balance advantage fund ने, पॉइंट एट जीरो का शार्प रेशियो है। सेकंड पर है Edelweiss balance advantage fund point five four और थर्ड पर है Nippon India balance advantage fund point five two के शार्प रेशियो के साथ। सबसे कम अगर हम डेविएशन की बात करें कि कौन सा फंड जो अपने मीन रिटर्न से सबसे कम डेविएट करता है, वो है डीएसपी का dynamic asset allocation fund 7.41% का डेविएशन है। उसके बाद है 9.11% के डेविएशन संग आईडीएफसी का Balanced Advantage Fund. यहाँ पर मैं आपको calendar ईयर रिटर्न दिखा रहा हूँ 2010 से लेकर 2021 तक के। अगर आप 2011 का देखें तो यहाँ पर सब के सब फंड रेड जोन में थे, सारे फंड रेड थे, मार्केट गिरा हुआ था। लेकिन सबसे कम जो फंड गिरा था वो था एडलविस का balance advantage fund negative 2.26% और सेकंड पे था आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का balance advantage fund negative 8.77%। बाकी सारे ही फंड जो थे वो 10% से ऊपर की गिरावट में थे। और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल 2011 के बाद से अगर आप देखें तो किसी भी ईयर में नेगेटिव returns जनरेट करके नहीं दिए हैं। अब यहाँ पर मैं आपको रैंकिंग दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने क्या करा है कि जो टॉप फोर हैं वो ग्रीन है और जो बॉटम फोर हैं वो रेड में खड़े हुए हैं। तो अगर आप देखें तो ICICI Prudential balanced advantage fund जो है पिछले 12 सालों में 9 बार ग्रीन में रहा, यानी कि टॉप फोर पोजीशंस में रहा है और केवल 3 बार जो है वो रेड में रहा है। वहीं पर एडलविस का Balanced Advantage Fund जो है वो 12 साल में 8 बार ग्रीन रहा है और 4 बार रेड। एचडीएफसी का 7 बार ग्रीन रहा है और 5 बार रेड रहा है। अब यहाँ बात कर लेते हैं 3 साल के rolling returns की, यानी कि 10 अक्टूबर 2014 से लेकर 30 नवंबर 2021 के बीच में कभी भी किसी ने भी इन्वेस्टमेंट किया और 3 साल तक अपने इन्वेस्टमेंट को होल्ड किया तो किस तरीके के रिटर्न बने। एडलविस Balanced Advantage Fund ने कभी भी नेगेटिव रिटर्न नहीं दिया, 2.52% का रिटर्न लोवेस्ट रहा है और डीएसपी Dynamic Asset Allocation का 0.33% का रहा है लो रिटर्न, जबकि नेगेटिव में निप्पॉन, आईडीएफसी, आईसीआईसीआई, इन्वेस्को, आदित्य बिरला और एचडीएफसी के नेगेटिव returns भी देखने को मिले हैं। एवरेज रिटर्न की बात करूं तो एवरेज रिटर्न में आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल सबको मात देता है। यहाँ पर 9.07% के एवरेज रिटर्न बने हैं और सबसे कम एवरेज रिटर्न जो है वो है IDFC Balanced Advantage Fund का और डीएसपी के Dynamic Asset Allocation Fund का।
अब यहाँ पर मैं आपको तीन साल के rolling returns का डिस्ट्रीब्यूशन दिखा रहा हूँ कि मैक्सिमम टाइम जो रिटर्न फॉल हुए हैं वो कहाँ हुए हैं। तो एडलविस बैलेंस एडवांटेज फंड और DSP dynamic asset allocation fund, जैसे कि मैंने बताया था कि नेगेटिव रिटर्न नहीं दिए, और मेजोरिटी टाइम जो रिटर्न फॉल हुए हैं वो above seven percent, seventy two point three nine percent Edelweiss का और seventy one point one zero percent DSP का, जबकि नंबर वन पे रहा है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का बैलेंस एडवांटेज फंड कि अगर किसी ने भी तीन साल फंड को होल्ड किया है तो 82.83% टाइम्स जो returns बने हैं वो सेवन परसेंट से ऊपर के बने हैं और सेवन परसेंट से नीचे 16.62% और बिलो ज़ीरो यानी नेगेटिव रिटर्न केवल 0.55% टाइम्स ही बने हैं, यानी कि मेजोरिटी टाइम्स जो returns हैं वो पॉजिटिव रहे हैं और उसमें भी सात प्रतिशत से ऊपर बयासी प्रतिशत बार रिटर्न बने हैं। अब एक बार चार साल के rolling returns को देख लेते हैं। यहाँ पर अगर आप लोअर साइड देखें तो किसी भी फंड ने अगर चार साल आपने फंड्स को होल्ड किया है तो किसी भी फंड ने नेगेटिव रिटर्न नहीं दिए हैं। ये सारे ही returns मैं एनुलाइज्ड फॉर्म में दिखा रहा हूँ, ये एब्सोल्यूट टर्म्स में नहीं है, ये एनुलाइज्ड हैं। यहाँ पर अगर एवरेज रिटर्न की बात करें तो एवरेज रिटर्न के मामले में सबसे ऊपर दिखाई पड़ रहा है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल 8.98% के रिटर्न के साथ, वहीं बॉटम पर है आईडीएफसी और डीएसपी। अब चार साल के rolling रिटर्न का डिस्ट्रीब्यूशन के मेजोरिटी टाइम returns फॉल कहाँ करें किसके, तो सबसे ज़्यादा जो returns फॉल हुए 91.37% टाइम्स रिटर्न आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के सात प्रतिशत से ऊपर returns बने हैं और बॉटम पे रहा है डीएसपी और आईडीएफसी, यानी कि इनके जो returns है सात प्रतिशत से ऊपर जो है 58.44% टाइम्स बना है डीएसपी का, जबकि 41.56027% रहा है।
तो जैसा कि आपने प्रेजेंटेशन में देखा कि आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का बैलेंस एडवांटेज फंड जो है वो कैलेंडर ईयर रैंकिंग में टॉप पर है और तीन साल और चार साल के rolling returns के डिस्ट्रीब्यूशन में भी उसने बेहतर रिटर्न बना के दिए हैं। अगर आप बारह साल के कैलेंडर ईयर रैंकिंग को दोबारा से देखें तो किसी भी समय पर पांचवें नंबर से नीचे कभी भी नहीं आया। तो मेरे हिसाब से आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का बैलेंस एडवांटेज फंड जो है वो नंबर वन पोजीशन पर है। सेकंड पोजीशन पर है एडलविस का बैलेंस एडवांटेज फंड, जो कि अकेला प्रो साइक्लिकल मॉडल को फॉलो करने वाला फंड है और बेहतर रिटर्न्स जनरेट करके देता आ रहा है, वो भी कम वोलेटिलिटी के साथ। थर्ड पोजीशन पर है डीएसपी का Dynamic Asset Allocation Fund, जो कि काफी कम वोलेटाइल है। जैसा कि आपने प्रेजेंटेशन में देखा कि एडलविस और डीएसपी के जो BAF हैं, इन्होंने तीन साल और चार साल में कभी भी नेगेटिव रिटर्न नहीं दिया, यानी कि किसी भी इन्वेस्टर ने अगर निवेश किया सन दो हज़ार चौदह से लेके अभी तक के बीच में और तीन साल या चार साल होल्ड करा तो कभी भी इन फंड्स ने नेगेटिव रिटर्न जनरेट करके नहीं दिया है।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर पसंद आया हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के बीच शेयर करना मत भूलिएगा। कोई भी सवाल हो आपके मन में इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड या किसी भी फंड से रिलेटेड, तो please type in the comment box, मैं आपके सवालों का जरूर जवाब दूंगा। Thank you.